तो दिखी फ्रेंज मैंने पनीर के पकोडे बनाए हैं और इनने मैंने किस तरह से बनाए हैं यह तो आपको पूरा वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा तो फिर किस बात की देरी दोस्तों चलिए बनाने स्टार्ट करते हैं एलो फ्रेंज खुशिया और लिंबन चैनल में आपका स्वागत है तो देखिए फ्रेंज मैंने पनीर के पकोड़े की रेसिपी अपने चैनल पर शेयर कर रखी है तो मैं उसी पनीर के पकोड़े बॉल से इस्टैल में फिर से रिपीट करने वाली हूं और इनका टेस्ट हुआ मैं ने तो सले से मेरश लिए असमान पर सबसे पहले आकरля पते हैं हमसं पनीर को कदुगस कर लिया है और जोने कर आप उनीसमें आप आप यह मेची पाउडर एड रही हैं आए तो देखी फ्रेंज मैंने इसमें यह पाउडर एड़ कर ली है और मैं यह हींग और जीरा पाउडर को एड़ कर रहे हूं दनिया पाउडर नमक आप नमक अपनी स्वाधा नुसार एड़ कर सकते हैं ठोड़ा हल्दी पाउडर ज्यादे एड़ अब इनको हाथों की शायता से अच्छे से मैस्क करना है तो दीखिए मैंने पनीर और वेशन को इस तरह से मिला लिया अब मैं इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेती हूं और एक बात और बता दूं आपको अगर आप प्याज खाना पसंद करते हैं तो इसमें प्याज भी क करके मिला सकते हो हुआ है लुर्स इस तरह से सब्सक्राइक मैं और फंutर प्यान के सबब्द सब्सक्राइब कर देवastern को कड्यास नंकरिए और प्यायर भी और भी बप्यास मी에게 काली में जैनाँ है सिद्धे की मेरे पनीर की बाल्स पकोड़ें वह बनके तयार है चलिए अब दो consum法 करें ड़ेते लिए और गरम गरम चाय के साथ खाते है मेरी गर्मा गर्म पनीर बॉल स्टाइल पकोड़े तयार है और आप इन्हें खट्टी मीटी चट्टी के साथ खाईए और देखिए मैं आपको एक खोल के भी दिखा देती हूं कि कि इतना अच्छा बनाएं आप देखिए अंदर से एकदम क्रंची और शॉप्ट आप देखि तो दोस्तों आपको मेरा यह पनीर के पकोड़े बनाने का इस्टाइल कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार बिजिट कर रहे हैं तो सस्क्राइब करना न भूलें टेक क्यार बबाए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीड